स्टूडेंट्स, ये हमारा book one lesson number four THANK YOU MAM का दूसरा लेक्चर है और ये कंसेक्टिव लेक्चर्स चल रहे हैं ओनली अबाउट ट्रांसलेशंस। इसमें हमारा फोकस मुकम्मल तौर पे ट्रांसलेशन पे रहेगा। सिनोनिम्स और बाकी ग्रामेटिकल पॉइंट्स पे बाद में लेक्चर्स और अपलोड किए जाएंगे, या सिनोनिम्स आप अपनी हेल्पिंग बुक से कर सकते हैं। तो स्टार्ट कर रहे हैं हम सेकंड लेक्चर। अम हम your face is dirty. अम हम एक एक्सक्लेमेशन है, एक नफ़रत का इजहार है। अम हम your face is dirty, अरे तुम्हारा चेहरा गंदा है। I got a great mind. Got a great mind, इन तीनों लफ्ज़ों का मतलब होगा decided. I decided. I got a great mind, I decided. मैंने फैसला किया है to wash your face for you, कि तुम्हारा चेहरा तुम्हारे लिए धुलवा दूं। Aren't you got nobody home to tell you to wash your face? क्या तुम्हारे घर में कोई नहीं जो तुम्हें तुम्हारा मुंह धोने का कहे? क्या तुम्हारे घर में कोई नहीं जो तुम्हें तुम्हारा मुंह धोने को कहे? नो मैम, नहीं मोहतरमा। सेड the boy, लड़की ने कहा। सेड the boy, लड़के ने कहा। Then it will get washed this evening, फिर ये आज शाम धुल जाएगा। पॉजिटिव वर्ब है। सेड the large women, उस बड़ी खातून ने कहा, उस बड़ी खातून ने कहा। स्टार्टिंग अप द स्ट्रीट, गली में चलते हुए, गली में चलते हुए। Dragging the frightened boy behind her, और डरे हुए लड़के को अपने पीछे खींचते हुए। उस बड़ी औरत ने गली में चलते हुए और उस डरे हुए लड़के को अपने पीछे खींचते हुए कहा, फिर ये आज शाम धुल जाएगा। He looked as if he were fourteen or fifteen, ऐसा लगता था कि जैसी उसकी उम्र चौदह या पंद्रह साल है। देखें यहाँ पे ही के साथ वर लगा हुआ है, तो ये सब्जेक्टिव मूड है। फ्रायल एंड विलोवाइल, वो दुबला पतला कमज़ोर था। In tennis shoes and blue jeans, जिसने टेनिस के जूते, टेनिस खेलने वाले जूते और नीली जीन्स पहन रखी थी, या कपड़े के जूते और नीली जीन्स पहन रखी थी।
The woman said, औरत ने कहा, you ought to be my son, तुम्हें मेरा बेटा होना चाहिए था। I would teach you right from wrong, मैं तुम्हें बताती कि सही क्या है और गलत क्या है। Least I can do right is to wash your face, जो कम अज़ कम मैं तुम्हारे लिए कर सकती हूँ वो तुम्हारा मुंह धुलवाना है। Are you hungry, क्या तुम भूखे हो? नो मैम, नहीं मोहतरमा, said the being dragged boy, खींचे जाने वाले लड़के ने कहा। I just want you to turn me loose, मैं तो सिर्फ ये चाहता हूँ कि आप मुझे ढीला छोड़ दें। Was I bothering you when I turned that corner, जब मैं उस नुक्कड़ से मुड़ी तो क्या मैं तुम्हें तंग कर रही थी? Asked the woman, औरत ने पूछा। नो मैम, नहीं मोहतरमा। But you put yourself in contact with me, लेकिन तुमने अपने आप को खुद मुझसे टकराया। सेड the woman, औरत ने कहा। If you think that this that contact is going to last a while, अगर तुम ये सोचते हो कि ये राबता जल्दी ख़त्म हो जाएगा, you got another thought coming, तो तुम्हें कुछ और सोचना चाहिए। When I get through with you, जब मैं तुमसे निपट लूंगी सर जनाब, you are going to remember Mrs Louisa Bates Washington Jones, तो तुम Mrs Louisa Bates Washington Jones को हमेशा याद रखोगे। स्वेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट पैराग्राफ है, अक्सर पेपर्स में आता है। Sweat popped out popped out on the boy's face, लड़के के चेहरे पर पसीना बहने लगा। And he began to struggle, और उसने कोशिश जारी कर दी। क्या कोशिश? अपने आप को आज़ाद करवाने की। Mrs Jones stopped, Mrs Jones रुकी, jerked him around in front of her, उसे अपने सामने लाकर झटके दिए। Put a half Nelson about his neck, और उसकी गर्दन पर आधे बाजू की गिरफ्त बनाकर उसे पकड़ा। And continued to drag him up the street, और उसे गली के अंदर खींचना जारी कर दिया, और उसके उसे गली के अंदर खींचना जारी रखा, शुरू कर दिया। When she got to her door, जब वो अपने दरवाजे पर पहुंची, she dragged the boy inside down a hall and into a large kitchenette furnished room at the rear of his house. जब वो अपने दरवाजे पर पहुंची, उसने लड़के को अंदर खींच लिया और उसे हॉल से ले जाती हुई एक बड़े बावर्ची खाने जैसे सजे हुए कमरे में ले गई, घर के पिछले हिस्से में। She switched on the light, उसने लाइट जलाई, and left the door open, और दरवाजे को खुला छोड़ दिया। The boy could hear other roomers, लड़का बाकी कमरे के लोगों को भी, बाकी कमरे वालों को भी सुन सकता था। लाफिंग एंड टॉकिंग, हंसते हुए और बातें करते हुए।
हंसते हुए बातें करते हुए इन द लार्ज हाउस बड़े घर में some of their doors were open उनमें से कईयों के दरवाजे खुले हुए थे। उनमें से बाकियों के दरवाजे भी खुले हुए थे या उनमें से काफ़ी लोगों के दरवाजे खुले हुए थे। उनमें से काफ़ी लोगों के दरवाजे खुले हुए थे। So he knew he and the women were not alone इस तरह उसे पता था कि वो और औरत तन्हा नहीं है। The woman still held him by the neck in the middle of the in the middle of a room औरत ने अभी भी उसे अपने कमरे के दरमियान में गर्दन से पकड़ रखा था। यहाँ पर हमारा ये लेक्चर वाइंड अप होता है। लेक्चर नंबर थ्री इसकी ट्रांसलेशन पे अपलोड किया जाएगा।